दोस्तो भीगे चने बादाम और किस्मिस का सेवन सेहत को काफी लाब पहुचाता हैं क्योंकि ये तीनों ही चीजे पोसक तत्तों से बरपूर होती हैं वैसे तो अधिकांस लोग भीगे चने बादाम और किस्मिस का सेवन अलग-अलग करते हैं लेकिन क्या आपने कभी भीगे चने बादाम किस्मिस का एक साथ सेवन किया हैं इस मिस्रन का सेवन सेहत के लिए बेहद गुनकारी होता है भीगे चने बादाम और किस्मिस का एक साथ सेवन करने से सरीर को परियाप्त उर्जा मिलती है साथ ही इसके सेवन से स्वाफस्ते से जुड़ी कई अन्य समस्याओं से भी छुटकारा मिलता है दोस्तो भीगे चने में फाइबर, केलसम, कार्बोहईडरेट, प्रोटीन, आईरन और विटामिन जैसे कई पोसक तत्तू पाए जाते हैं तो वहीं बादाम में केलसम, विटामिन E, फाइबर, ओमेगा 3, फेटी, एसिड, पोटेशम, मेगनीसम, ओमेगा 3 और जिंक मौझूद होता है तो वहीं किसमिस, कार्बोहईडरेट, आईरन, फासपोरस, मेगनीसम, विटामिन C, प्रोटीन, पोटेशम जैसे तत्तों से भरपूर होता है आईए जानते हैं भीगे चने बादाम और किसमिस के फाइदों के बारे में खून की कमी करे दूर अगर आपके सरीर में खून की कमी है, तो आपको भीगे चने बादाम और किसमिस का एक साथ सेवन करना चाहिए जी हाँ, इसमें पाए जाने वाला आईरन सरीर में हीमो गलोबिन के लेवल को बढ़ाने में मदद करता है जिससे खून की कमी दूर होती है कबज में फाइदेमंद, अगर आप कबज की समस्या से परेशान है, तो आपको भीगे चने बादाम और किसमिस का एक साथ सेवन करना चाहिए जी हाँ, इसमें पाए जाने वाला फाइबर मल त्याक को आसान बनाता है, और कबज की समस्या को धूर करने में मदद करता है किसमिस का एक साथ सेवन करना चाहिए, जी हाँ, क्योंकि इसमिसरन में विटामिन C और विटामिन E पाया जाता है, जो इम्मिनिटी को बुस्ट करने में मदद करता है, जिससे आपका मोसमी बिमारियों से बचाव होता है, तवचा को रखे स्वस्त, अगर आप भीगे चने बादाम और किसमिस का सेवन करते हैं, तो यह तवचा को लाब पहुचाता है, जी हाँ, क्योंकि इसमिसरन में विटामिन E पाया जाता है, जो तवचा को स्वस्त रखने में और तवचा को गलोइंग बनाने में मदद करता है, दिल को रखे स्वस्त, अगर आप भीगे चने बादाम और किसमिस का एक साथ सेवन करते हैं, तो यह दिल को स्वस्त रखने में मदद करता है, जी हाँ, क्योंकि इसमें पाये जाने वाला गुन कोलेस्ट्रोल और बलड प्रेसर को कंट्रोल करने में मदद करता है, जिससे हार्ट अटेक, स्टोक जैसी बिमारी का खत्रा क होता है, हड्यों को बनाएं मजबूत, अगर आप भीगे चने बादाम और किसमिस का एक साथ सेवन करते हैं, तो यह हड्यों को लाब पहुचाता है, जी हाँ, क्योंकि इसमें केलसम पाया जाता है, जो हड्यों को मजबूत बनाता है, और हड्यों से जुड़ी परेसानियो को दूर करने में मदद करता है सरीर को रखे एनर्जेटिक अगर आपको कमजोरी महसूस हो रही है तो आपको भीगे चने बादाम और किस्मिस का एक साथ सेवन करना चाहिए जी हाँ क्योंकि इस मिसरन में पाए जाने वाला आरन प्रोटीन कार्बोाइडरेट सरीर को एनर्जेटिक रखने में मदद करता है दोस्तो अगर आपको हमारा यह वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें और जादा से जादा सेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें